क्या आपका भी सपना है RRB JE में मैथ्स में थर्टी आउट ऑफ थर्टी स्कोर करने का? अगर हाँ तो ये वीडियो आपके लिए है। So welcome to the engineers Adda 24/7। मेरा नाम है अभिषेक कौशिक। सो गाइज, जैसा आपको पता है कि RRB JE होपफुली आपको दिखाई देगा कुछ ही मंथ्स में नोटिफिकेशन, और आप अगर चाहते हो कि नोटिफिकेशन के बाद में तैयारी करूंगा या करूंगी तो वो पॉसिबल नहीं हो पाएगा। क्यों? क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं कि मैथ्स में जो कि थर्टी क्वेश्चंस आपके पूछे जाने वाले हैं, तो थर्टी में से थर्टी कैसे इसको सिक्योर किया जा सकता है, क्या ये पॉसिबल है, अगर हाँ तो कैसे करेंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले बात कर लेते हैं थोड़ा सा पैटर्न पे कि किस तरीके का पैटर्न है सर और क्या क्या इसमें चीज़ें आने वाली हैं। तो अगर मैं बात करूँ तो मैथमेटिक्स की, मैथ्स की थर्टी क्वेश्चन आपको पूछे जाने वाले हैं, यानी कि थर्टी मार्क्स के ही होंगे। जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, तो बेसिक रीजनिंग आने वाली है पच्चीस नंबर या पच्चीस मार्क्स। जनरल अवेयरनेस के पंद्रह क्वेश्चंस दिखेंगे और जनरल साइंस के आपके तीस क्वेश्चन दिखेंगे। टोटल अगर हम देखें तो यहाँ से नाइन्टी मिनट्स है पूरा का पूरा, और तीस और तीस साठ, और ये हो गया आपका साठ और ये चार चालीस, टोटल हो गया हंड्रेड। तो अगर आप देख पा रहे होंगे यहाँ से नाइन्टी मिनट्स में हंड्रेड क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने हैं, तो आपको ये तो पता चल गया कि यहाँ से पॉसिबल तो है, यानी कि टाइम तो काफ़ी ज़्यादा दिया हुआ है। अगर उस हिसाब से देखोगा देखोगे आप कि नाइन्टी मिनट्स है, हंड्रेड क्वेश्चन है, तो मतलब टाइम की तो कोई प्रॉब्लम आनी नहीं चाहिए, क्योंकि दो में ही टाइम आपका लगने वाला है, एक मैथ्स में आपका, एक रीजनिंग में, बाकी इन दोनों में तो टाइम नहीं लगेगा ना। जनरल अवेयरनेस और जनरल साइंस में जस्ट आपको अगर पता है तो टिक करोगे, नहीं तो आप आगे बढ़ जाओगे, एज सिंपल एज that. तो टाइम की तो कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। प्रॉब्लम कहाँ आएगी कि आप क्या यहाँ से थर्टी आउट ऑफ थर्टी ला सकते हो या नहीं, और इसी पे बात करने वाले हैं आज कि तीस में से तीस लाए जा सकते हैं या नहीं, क्योंकि ये तीस और ये पच्चीस टोटल हो गए पचपन, और ये आपके हो गए पैंतालीस। ठीक है, तो ये पचपन नंबर यहाँ से सिक्योर करने हैं फुल आउट ऑफ फुल, और जो कि पॉसिबल है। तो बट आज तीस पे बात करने वाले हैं कि मैथमेटिक्स को कैसे करेंगे टैकल। आपको पता है मैथमेटिक्स जो आता है इसका मैथ्स का RRB JE का, वो आपका आता है क्या, एक तो आता है आपका अर्थमेटिक, ठीक है, एक आता है आपका एडवांस, एक आता है आपका डीआई। ठीक है, तीन टॉपिक्स जो हैं आपके ये इस तरीके से आएंगे, सब मिक्स होंगे, अर्थमेटिक, एडवांस और डीआई। और अगर आपको डीआई को टैकल करना है तो उसके लिए आपको अर्थमेटिक पता होना चाहिए, बेसिक चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, percentage, profit loss, CISI, time speed distance, basic arithmetic वाले टॉपिक्स अगर पता है तो आप डीआई के क्वेश्चन को सॉल्व कर लोगे। एडवांस के लिए आपको फॉर्मुलेज पता होनी चाहिए, मेंसुरेशन टू डी थ्री डी के, अलजेब्रा, ट्रिग्नोमेट्री, आपको ज्योमेट्री, ये सब पूछा जाता है। ठीक है, आइए बात करते हैं पहले तो कि टॉपिक्स क्या क्या है। तो मैंने एक टॉपिक्स का एक कॉलम बना दिया है आपके सामने, I hope आप देख भी पा रहे होंगे।
एक तो नंबर सिस्टम्स आपको पूछा जाने वाला है, बेसिक बोर्ड मास के क्वेश्चंस होंगे, सिंप्लीफिकेशन अप्रोक्सीमेशन के क्वेश्चन होंगे, वो आप टैकल कर लोगे। डेसिमल और फ्रैक्शन से क्वेश्चन दिखेंगे आपको, एलसीएम एचसीएफ के क्वेश्चन दिखेंगे, रेशियो एंड प्रोपोर्शन के आपको क्वेश्चन दिखेंगे, यहाँ इजी क्वेश्चन होंगे। परसेंटेज मेंसुरेशन जो कि आपको मैं बता रहा था एडवांस का टॉपिक है ये, एडवांस मैथ का, तो ये आपको अच्छा करना पड़ेगा। इसमें टू डी, टू डायमेंशनल और थ्री डायमेंशनल दोनों के दोनों आपको यहाँ पे दिखेंगे, ठीक है। टाइम एंड वर्क के क्वेश्चंस आपको दिखेंगे, टाइम स्पीड डिस्टेंस ये देखने को मिलेगा, सी I S I आपको देखने को मिलेगा, प्रॉफिट लॉस फ्री है, एल्जेब्रा देखो यहाँ फिर एडवांस आ गया है, तो यहाँ से भी क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। ज्योमेट्री एंड ट्रिग्नोमेट्री की काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो अगर आपको इनको टैकल करना है, पहली बात तो ये है कि आपको यूट्यूब से एटलीस्ट जो क्लासेस चल रही है आपको पता ही नौ बजे और ग्यारह बजे दो क्लासेस होती है, इन दोनों क्लासेस को आप अटेंड कर सकते हो, फ्री ऑफ कॉस्ट है यूट्यूब पर, वाई टी पर, ठीक है। इन दोनों क्लासेस को टाइमिंग मैंने बता दी, दोनों क्लासेस को आप अटेंड करो, फ्री ऑफ कॉस्ट है। एज बेस्ड प्रॉब्लम होगी, एज पोस्ट एज बेस्ड जो प्रॉब्लम है ये आपके रेशियो एंड प्रोपोर्शन में ही काउंट होगी। क्लॉक वाले क्वेश्चंस होंगे, पाइप एंड सिस्टम्स क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। तो अगर आपको अच्छा करना है, तीस आउट ऑफ तीस का स्कोर है, अगर आपका थर्टी का आपका स्कोर है कि ये सिक्योर करना मेरे को तीस में से तीस ही लाने हैं, है ना, तो आपको अर्थमेटिक अच्छा करना पड़ेगा पहली बात। और एडवांस को आप स्किप नहीं कर सकते। आप सोच रहे होंगे कि सर तीस में से सपोज दस बारह क्वेश्चन होंगे, एडवांस के पंद्रह क्वेश्चन होंगे, तो क्या होता है कि कभी कभी एडवांस ज़्यादा आ जाएगा, अर्थमेटिक कम हो जाएगा, है ना। तो ये पहले से डिसाइड नहीं हो सकता कि इतने ही क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, तो आपको पूरा का पूरा अर्थमेटिक प्लस एडवांस और डीआई वाला सेक्शन अच्छा करना पड़ेगा। इसमें डीआई में लिखना भूल गया तो डीआई भी इसमें ऐड है, ठीक है। <clears throat> तो अगर ये आप कर लेते हो तब जाके आप सिक्योर कर पाओगे। उसके लिए भी स्ट्रेटजी क्या है कि पहले आप अर्थमेटिक स्ट्रॉन्ग करो, पहली बात। यूट्यूब पर क्लास चल रही है ग्यारह बजे, आप प्लेलिस्ट में जाके सारा अर्थमेटिक पढ़ सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट में, ठीक है। वो अर्थमेटिक सिक्योर कर लो। एडवांस के भी उसमें मैंने उसमें क्वेश्चंस डाले हुए हैं मेंसुरेशन के, वो आप पढ़ सकते हो। डीआई के भी क्वेश्चंस उसमें मैंने रखे हुए हैं। तो ग्यारह बजे वाली जो क्लास है वो आप अटेंड किया करो डेली। मैथ्स की क्लास होती है, फ्री ऑफ कॉस्ट है यूट्यूब पर। उसमें हम बहुत अलग अलग तरह के क्वेश्चन डिजाइन किए गए हैं जिसमें आपका अर्थमेटिक, एडवांस और डीआई तीनों आपके अच्छे हो जाए, है ना। तो प्लीज़ आओ उसमें, क्योंकि वहां से आपका स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, बेस स्ट्रॉन्ग हो जाएगा और फिर आप टैकल कर पाओगे क्वेश्चंस को। और अगर आप चाहते हो कि RRB JE के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है जो पिछले एग्जाम्स में आ चुके हैं 2019 के पेपर में या उससे पहले भी, अगर आप वो चाहते हो कि मैं वो क्वेश्चन सोल्व कराऊं स्पेशली, तो आप कमेंट सेक्शन में मेरे को कमेंट कर सकते हो, बता सकते हो कि कितना आप चाहते हो या नहीं। तो आप यस और नो में कि हाँ सर मैं चाहता हूँ कि आप RRB JE के पीवाईक्यू सोल्व कराओ, तो वो फिर एक पूरे प्लेलिस्ट आपके पास बन जाएगी वीडियो सॉल्यूशन के रूप में कि RRB JE में किस तरह के क्वेश्चन आए थे और कैसे टैकल करने चाहिए थे, ठीक है। अगर आप चाहते हो तो मैं करा दूंगा उसके लिए भी, लेकिन आपको मेरे को प्रेजेंट दिखानी पड़ेगी कि आपकी प्रेजेंस कितनी है, ठीक है। वो आप कमेंट्स के जरिए दिखा सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आप ज्वाइन कर सकते हो। बाकी अगर किसी स्टूडेंट्स को एप्लीकेशन पे पढ़ना है कि वहाँ टारगेटेड स्टडी होती है, क्योंकि यूट्यूब पर क्या होता है कि एड्स भी आने लगते हैं बीच बीच में, आप कमेंट करते हो तो वो स्किप हो जाता है ऊपर, है ना। अगर आप चाहते हो पर्सनल गाइडेंस को तो आप एप्लीकेशन पे ज्वाइन हो सकते हो। बड़ा सिंपल सा तरीका है एप्लीकेशन पे ज्वाइन होने का, क्योंकि एप्लीकेशन पे RRB JE का कोर्स भी आपके लिए अवेलेबल है, आपको पता होगा। तो आपको करना क्या है, सिंपली आपको सर्च करना है अड्डा 24/7। यहाँ पे आपको सर्च करना है अड्डा 24/7, वेबसाइट जो है उस पर जाना है सिंपली। जैसे आप वेबसाइट पे जाते हो तो इस तरीके का इंटरफेस खुल जाता है आपके सामने। फिर आप ऑल कोर्सेज पे जाके गेट एंड इंजीनियरिंग पे क्लिक करके यहाँ आरआरबी दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक कर सकते हो। यहाँ पे आरआरबी में आपके पास एक आरआरबी एएलपी का नॉन टेक्निकल बैच है और Rrb JE दिखाई दे रहा है, मैकेनिकल सिविल दोनों दिखाई दे रहे हैं। तो जिस भी ब्रांच के आप हो उस पर क्लिक कर लेना। सपोज आप मैकेनिकल के हो तो मैकेनिकल वाले पे क्लिक करो, सिविल के हो तो सिविल पे क्लिक करो। जैसे आप सिविल पे क्लिक करते हो तो इस तरीके से आप यहाँ बाय नाउ पे जाके ये आ, क्लासेस को एक्सेस कर पाओगे। और ये जो प्राइस दिख रहा है ये बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहा है, तो इसको कम करने का तरीका है आपको कूपन कोड यूज़ करना। वो कूपन कोड होगा वाई पाँच सौ सोलह, ठीक है। जैसे आप वाई पाँच सौ सोलह लगाते हो यहाँ पे अप्लाई करने पर आपको यहाँ डिस्काउंट दिखाई दे जाएगा। आई होप आप देख भी पा रहे होंगे अब, ठीक है, दिख रहा है सबको। सो, जैसे ही आप वाई पाँच सौ सोलह लगाते हो यहाँ आठ हज़ार आठ सौ चौवन रुपये का डिस्काउंट हो जाएगा। टू सिक्स फोर फोर में आप इनरोलमेंट करा सकते हो। इस तरीके से आप क्लासेज में आ सकते हो। अगर आप चाहते हो कि पर्सनल गाइडेंस सर मेरे को चाहिए कि हाँ मेरे को Rrb JE फोड़ना है 2023 में, तो वो पर्सनल गाइडेंस के थ्रू जहाँ आपकी प्रॉब्लम आ रही है, यहाँ जहाँ आपने फेस किया था 2019 में, अगर आपने पेपर दिया था 2019 को और आप सक्सेसफुल नहीं हो पाए तो उसका रीज़न का पता करेंगे और वहीं टारगेटेड स्टडी रखेंगे, ठीक है। तो कोशिश करेंगे कि इस बार आपका सिलेक्शन हो जाए 2023 में। ये गारंटी आपको भी देनी पड़ेगी अपनी तरफ से मेहनत की, मैं अपनी गारंटी दूंगा कि मैं पढ़ाने की बेस्ट से बेस्ट आपको दे पाऊँ, ठीक है। तो इस तरीके से क्लासेस में आप आ सकते हो वाई पाँच सौ सोलह कूपन कोड के साथ। सो आई होप ये आपको वीडियो पसंद आई होगी, है ना। तो इसी तरह की क्रिस्प वीडियो हम लेते आएंगे और जो जो आपको चाहिए, अगर आपको चाहिए कि सर स्ट्रेटजी वीडियो ला दो या फिर जो भी आपको चाहिए वो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दे कर सकते हो, फिर मैं वो ले आऊँगा, ठीक है। So thank you so much for listening the video and मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, take care and have a nice day.